नमस्कार, आज हम लोग साइंस एंड टेक के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में क्या करेंगे, अध्ययन करेंगे। ये टॉपिक हाल फिलहाल में बहुत ज़्यादा चर्चित रहे हैं और आने वाले एग्जामिनेशंस में इसके बारे में पूछे जाने की बहुत ज़्यादा संभावना है। अतः इस वीडियो को अच्छे से आप देख लेंगे और इन टॉपिक्स को नोट कर लेंगे। तो हम लोग शुरू करते हैं साइंस एंड टेक के कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक। इस वीडियो में आप यारा वायरस के बारे में जानेंगे, जो नया वायरस है और अन्य वायरस से क्या है, बिल्कुल अलग है। H nine N two virus के बारे में जानेंगे, goldilocks zone के बारे में जानेंगे और इसी तरह के बहुत सारे महत्वपूर्ण टर्म्स एंड टॉपिक्स के बारे में क्या करेंगे, अध्ययन करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग। पहले यारा वायरस होता क्या है, इससे हम लोग क्या करते हैं, स्टार्ट करते हैं। तो पहला जो मेरा टॉपिक है वो है क्या है, यारा वायरस, जो हम इमेज के माध्यम से भी दिखा दिए हैं। यारा वायरस क्या है, ब्राज़ील के एक झील में शोधकर्ताओं ने एक वायरस की खोज की है जो असामान्य है। इसे यारा वायरस का नाम दिया गया है। यह अन्य वायरस से क्या है, बिल्कुल अलग है, क्योंकि इसका जो 90% जो जीनोम है वो पहले कभी देखा नहीं गया है अन्य वायरस में, इसलिए यह क्या है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक आ जाता है। तो देखते हैं यारा वायरस है क्या। देखिए यहाँ लिख दी है यारा वायरस के बारे में कि ब्राज़ील के एक झील में शोधकर्ताओं ने एक वायरस की खोज की है जो असामान्य है और इसे यारा वायरस का नाम दिया गया है। और यारा वायरस किसको संक्रमित करता है, किसको इन्फेक्ट करता है, तो यारा वायरस अमीबा को संक्रमित करता है। और इससे ऐसे इसमें ऐसे जीन होते हैं जिन्हें पहले वर्णित नहीं किया गया, यानी कि इस वायरस को जब देखा गया, ऑब्जर्व किया गया, तो इसमें कुछ ऐसे भी जीन पाए गए जो पहले इससे पहले कभी देखा नहीं गया था, यानी कि अन्य वायरस में इस प्रकार का जीन नहीं पाया जाता है और यही यारा वायरस को एक यूनिक फीचर प्रदान करता है। तो यारा वायरस खोजा कहाँ गया है, तो ब्राज़ील में खोजा गया है। यारा वायरस इन्फेक्ट किसको करता है, तो अमीबा को संक्रमित करता है। और यह अन्य वायरस से अलग क्यों है, क्योंकि इसका जो जीन है वह अन्य वायरस से क्या है, भिन्न है। और यारा वायरस के छोटे आकार के कारण यह अमीबा को संक्रमित करने वाले अन्य वायरस से क्या है, अलग है। बहुत सारे ऐसे वायरस हैं जो अमीबा को क्या करते हैं, संक्रमित करते हैं, लेकिन इसका आकार क्या है, छोटा है और अन्य वायरस से इसका जीन क्या है, भिन्न है, इसलिए यह अन्य वायरस से क्या होता है, भिन्न होता है। तो दो तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट हमको यारा वायरस से क्या याद रखना है कि इसका खोज कहाँ किया गया है, ब्राज़ील की एक झील से किया गया है। यारा वायरस किस किसको संक्रमित करता है, तो अमीबा को संक्रमित करता है। और यारा वायरस का यूनिक फीचर क्या है, तो इसका जो जीन है वह अन्य वायरस से भिन्न है और इसका आकार क्या होता है, छोटा होता है। अब देखते हैं यारा वायरस का नाम यारा क्यों पड़ा है। तो देखिए इसे यारा वायरस नाम ब्राज़ील की स्वदेशी जनजातियों टूपी गुआरानी की पौराणिक कहानी में वर्णित यारा, जिसे मदर ऑफ वाटर्स कहा जाता है, के कारण दिया गया है। यानी कि ब्राज़ील में जो एक पौराणिक कहानी है जिसमें एक आपका कैरेक्टर था यारा, जिसको मदर ऑफ वाटर्स यानी कि जल की देवी कहा जाता था, और उसी कैरेक्टर, उसी यारा को क्या किया गया, यहाँ पे यारा वायरस के नाम से जाना गया है। यानी कि इसमें यारा वायरस के लिए वह जो यारा शब्द है उसी पौराणिक कथा से क्या किया गया है, ले लिया गया है। चूँकि यारा वायरस अमीबा को इन्फेक्ट करता है और अमीबा का क्या है, एक जलीय जीव है, इसलिए इसको क्या कहा गया, मदर ऑफ वाटर्स कहा गया। तो पूछ देगा यारा वायरस में यारा शब्द कहाँ से लिया गया है, तो ब्राज़ील के एक पौराणिक कहानी से यारा शब्द को लिया गया और उसमें उस पौराणिक कथा में यारा का मतलब क्या था, तो मदर ऑफ वाटर्स था। अब देखा गया यारा के जब जीनोम को देखा गया तो उसका जो 90% जीनोम था वह आज तक कभी देखा नहीं गया था, बिल्कुल क्या था, नया था। तो हम कह सकते हैं यह नए प्रकार का क्या है, एक वायरस है। और एक हमारे लिए गुड न्यूज़ यह भी है कि यह जो वायरस है वह मानव मानव कोशिकाओं को संक्रमित नहीं करता है। तो यारा वायरस से क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट बनता है और क्वेश्चन पूछ सकता है। तो यारा वायरस की खोज कहाँ की गई है, ब्राज़ील से की गई है। यह किसको संक्रमित करता है, तो अमीबा को संक्रमित करता है। इसका आकार अन्य वायरस से क्या होता है, छोटा होता है। इसका 90% जीनोम जो है वह बिल्कुल नया है, आज तक वैज्ञानिक ऐसे जीनोम को नहीं देखे थे। और यारा वायरस इसका नाम क्यों पड़ा, तो ब्राज़ील के एक पौराणिक कथा में एक यारा नामक कैरेक्टर था जिसका मतलब मदर ऑफ वाटर्स होता है, उसी से यारा शब्द को क्या किया गया है, लिया गया है। तो एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछ दे कि बिल्कुल नया वायरस की खोज की गई है, उस वायरस का नाम क्या है, तो हम क्या कह सकते हैं, यारा वायरस कहते हैं। और मानव में भी इसका संक्रमण नहीं देखा गया है, यह केवल किसको संक्रमित करता है, तो अमीबा को संक्रमित करता है। अब हम लोग अगले टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। अब आते हैं goldilocks zone किसको कहा जाता है। goldilocks zone देखिए क्या है, हम लोग जानते हैं कि सूर्य एक क्या है, तारा है और इसके चारों तरफ ग्रह जो है वह क्या करता है, चक्कर लगाता है। कुछ ग्रह एकदम नज़दीक होता है और कुछ ग्रह क्या होता है, बहुत ज़्यादा दूर होता है। जो सूर्य से नज़दीक ग्रह होता है उसका सतह क्या होता है, अत्यधिक गर्म होता है, और जो सूर्य से बहुत दूर ग्रह होता है उसका सतह सामान्यतः क्या होता है, ठंडा होता है। अगर कोई ग्रह सूर्य के एकदम नज़दीक होगा तब भी रहने लायक वहाँ कंडीशन नहीं होगा, क्योंकि तापक्रम बहुत ही क्या होगा, ज़्यादा होगा। लेकिन अगर सूर्य से बहुत ज़्यादा दूर ग्रह है तो वहाँ पर तापक्रम इतना ठंडा होगा कि वहाँ पर जीवन रहने की संभावना है ही नहीं। पृथ्वी देखते हैं कहाँ पे आता है। पृथ्वी पर क्या है, जल मौजूद है। हम लोग जानते हैं कि पृथ्वी ही एकमात्र ऐसा ग्रह है जिस पर क्या है, जल मौजूद है, और यही कारण है कि इसको क्या कहा जाता है, ब्लू प्लानेट कहा जाता है। तो वैसा क्षेत्र जहाँ पर पृथ्वी या किसी अन्य ग्रह पर मौजूद जो जल हो वह ना तो अत्यधिक गर्मी के कारण खौल जाए और ना ही तो अत्यधिक ठंडा के कारण क्या हो जाए, जम जाए, तो वैसे क्षेत्र को क्या कहा जाता है, goldilocks zone कहा जाता है। यानी कह सकते हैं वैसा क्षेत्र जहाँ पर अगर कोई ग्रह मौजूद हो तो उस पर मौजूद द्रव नहीं तो अत्यधिक गर्मी के कारण खौल जाता हो और ना ही तो अत्यधिक ठंडा के कारण जम जाता हो, तो उस क्षेत्र को क्या कहा जाता है? goldilocks zone कहा जाता है। पृथ्वी जो है वह सूर्य के goldilocks zone में है। क्यों पृथ्वी सूर्य के goldilocks zone में है तो समझ जाइए कि अगर मान लेते हैं कि पृथ्वी अगर बौना ग्रह जो प्लूटो है उसके पास रहता तो सूर्य से बहुत ज़्यादा दूरी होने के कारण इतना ज़्यादा ठंडा इसका सतह रहता कि पृथ्वी पर मौजूद पानी क्या हो जाता, जम जाता। अगर पृथ्वी मरकरी के स्थान पर रहता तो इतना ज़्यादा सतह का तापक्रम होता कि पानी क्या होता, खौलने लगता। लेकिन पृथ्वी अभी ऐसे क्षेत्र में है जहाँ पर ना तो अत्यधिक गर्मी है ना ही तो अत्यधिक क्या है, ठंडा है, जिसके कारण पानी जो है वह किस अवस्था में रह पा रहा है, द्रव अवस्था में रह पा रहा है। इसलिए हम कह सकते हैं कि पृथ्वी क्या है, सूर्य के goldilocks zone में है। तो हम लिख भी दिए हैं कि एक तारे के आसपास का वह क्षेत्र जहाँ आसपास के ग्रहों की सतह पर मौजूद तरल जल के लिए न तो अत्यधिक गर्म और न ही अत्यधिक ठंडा हो तो वह क्षेत्र क्या कहलाता है, goldilocks zone कहलाता है। हमारी पृथ्वी सूर्य के goldilocks zone में है। अब उसे समझा भी दिए हैं कि यदि पृथ्वी वहाँ हो जहाँ बौना ग्रह प्लूटो है तो उसका सारा जल जम जाएगा। दूसरी ओर यदि पृथ्वी वहाँ हो जहाँ बुध है यानी कि मरकरी है तो उसका सारा पानी क्या हो जाएगा, उबल जाएगा। यानी कह सकते हैं कि फेवरेबल जो कंडीशन है वह वही वैसे क्षेत्र को क्या कहेंगे, goldilocks zone कहेंगे। अब अगला जो टॉपिक है हमारा वह है H9N2 virus. यह हम लोग जानते भी हैं इसके बारे में। यह इन्फ्लुएंजा ए वायरस का क्या है, सब टाइप है, उप प्रकार है। ये वायरस इंसानों में इन्फ्लुएंजा और बर्ड फ्लू फैलाने का एक मुख्य कारक है। सबसे पहले ये खोजा कब गया है, तो सबसे पहले 1966 में H9N2 virus को विस्कॉन्सिन अमेरिका में टर्की पक्षियों के झुंड में देखा गया था। तो यह क्वेश्चन यहाँ बनता है कि H9N2 virus सबसे पहले कब देखा गया, तो 1966 में देखा गया। किस में देखा गया, तो टर्की पक्षियों के झुंड में देखा गया। US National Center for Biotechnology Information के अनुसार ये वायरस पूरे विश्व में सिर्फ पक्षियों में पाया जाता है और पोल्ट्री में एक महामारी की तरह फैलता है। तो इस बात को यहाँ पर क्या रखना है, ध्यान रखना है। तो 1966 में तो पक्षियों में देखा गया था, लेकिन पहला इंसानी मामला कब देखा गया, इंसान में पहले इसको कब देखा गया है, तो उन्नीस सौ अंठानवे में। और कहाँ पर देखा गया है, तो हांगकांग में देखा गया है। और फरवरी 2019 में महाराष्ट्र के मेलघाट जिले के तिरानवे गांवों के कोरकू जनजाति पर जब सामुदायिक निगरानी की गई तब इस वायरस का पहला मामला भारत के सामने आया है। यानी कि ये जो वायरस है इसका पहला मामला कहाँ पे आया है, महाराष्ट्र के एक ज़िला में आया है। इसको किस में ऑब्जर्व किया गया है, तो वहाँ का जो ट्राइब्स थे उस पर क्या किया गया है, ऑब्जर्व किया गया है। तो यह भी बात ध्यान रखना है। तो पहला जो इंसानी मामला है वह कब आया है, उन्नीस सौ अंठानवे में आया है। किसका, H9N2 virus का।
अब सुपर कैम है क्या? ये जो टर्म है अमेरिका के मार्स मिशन से क्या है, संबंधित है। याद रखें, मंगल ग्रह के लिए अपने मिशन में मिशन में नासा मंगल ग्रह 2020 रोवर, यानी कि इस मिशन का नाम है मार्स 2020 रोवर, पर सवार सात उपकरणों में से एक के रूप में एक नया लेजर युक्त रोबोट सुपर कैम भेज रहा है। तो सुपर कैम क्या है? तो एक रोबोट है जो अमेरिका, जो नासा में मंगलयान से साथ क्या करेगा, भेजेगा। रोबोट का उपयोग क्या होगा? तो रोबोट का उपयोग खनिज विज्ञान और रसायन विज्ञान अध्ययन के लिए लगभग सात मीटर दूरी से किया जाना है। यह वैज्ञानिकों को मंगल पर जीवाश्म यानी कि फॉसिल्स तथा सूक्ष्म जीवों को खोजने, विशाल चट्टानों तथा धूल के हानिकारक तत्वों का पता लगाने में मदद करेगा। सुपर कैम में एक माइक्रोचिप भी शामिल है, जिसकी सहायता से वैज्ञानिक हर बार लेजर बीम की चट्टान से टकराने की ध्वनि सुन सकेंगे। तो हम सुपर कैम के बारे में सिंपल शब्दों में समझ जाए तो नासा जो है अपना मंगल ग्रह 2020 रोवर भेज रहा है, जिसमें सात उपकरण उपकरण है, जिसमें से सात में से एक आपका क्या है, सुपर कैम भी है। और सुपर कैम क्या है? तो सुपर कैम एक क्या है, रोबोट है। इसको भेजा क्यों जा रहा है? सुपर कैम को भेजने का उद्देश्य क्या है? तो यह जब मंगल ग्रह पर पहुंचेगा तो वहाँ पर जो चट्टान में मौजूद जो मिनरल्स है, खनिज है, उसका क्या करेगा, अध्ययन करेगा। और अगला क्या है कि मान लीजिए चट्टान में अगर फॉसिल्स कोई मौजूद है, जीवाश्म मौजूद है, तो उसके बारे में भी क्या करेगा, हम लोग को विस्तृत जानकारी देगा। या उसमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म कोई है तो उसके बारे में भी हम लोग को क्या करेगा, विस्तृत जानकारी देगा। यानी कि मंगल ग्रह पर मौजूद चट्टान या धूलकण में मौजूद कोई भी तत्व, खनिज या जीवाश्म हो, उसके बारे में जानकारी हमको एक रोबोट देगा। उस रोबोट का नाम क्या है, सुपर कैम है। इसको किसके द्वारा भेजा जा रहा है, नासा के द्वारा भेजा जा रहा है। किस मिशन के, के द्वारा भेजा जा रहा है, तो मार्स 2020 रोवर के द्वारा क्या किया जा रहा है, भेजा जा रहा है। और सबसे बड़ी खासियत है कि इसमें माइक्रोचिप भी लगा हुआ है, जिसकी सहायता से साइंटिस्ट क्या कर सकते हैं, लेजर बीम का साउंड भी क्या कर सकते हैं, सुन सकते हैं। तो सिंपल सुपर कैम रोबोट है, इसका उपयोग खनिज और रसायन विज्ञान का अध्ययन करना है या मंगल ग्रह का चट्टान से संबंधित सभी जानकारियों को नासा तक पहुंचाएगा। इसको क्या रखना है, ध्यान रखना है। अब एक नया आकाशगंगा का खोज किया गया, जिस आकाशगंगा या गैलेक्सी का नाम है आकाशगंगा X M M two five nine nine. अब देखते हैं आकाशगंगा गैलेक्सी है क्या, क्यों खो-, कैसे खोजा गया है। तो खगोलविदों द्वारा ब्रह्मांड में एक विशालकाय आकाशगंगा X M M 2599 की खोज की गई। तो इस, इस नाम को याद रखना, कभी कभी एग्जामिनेशन में पूछ देगा कि हाल फिलहाल जिस गैलेक्सी या आकाशगंगा की खोज की गई है उसका नाम है, तो चार ऑप्शन आपको दे देगा, उसमें से एक नाम यह भी रहेगा, तो इसका नाम याद रखना है। यह आकाशगंगा क्या है, वर्तमान में इनएक्टिव है, निष्क्रिय है या मृत अवस्था में है, यह एक्टिव नहीं है। यह ब्रह्मांड के निर्माण के 1.8 बिलियन वर्ष बाद ही अस्तित्व में आ गया था। देखिए, अगर अभी यह आकाशगंगा खोजा गया है तो इसका मतलब नहीं कि यह आकाशगंगा नया है, हम लोग अभी देख पाए हैं, लेकिन वास्तव में यह आकाशगंगा बहुत ही पुराना है। जब हम लोग ब्रह्मांड खोजा गया था, ब्रह्मांड के निर्माण के 1.8 बिलियन वर्ष बाद ही इसका क्या हो गया था, निर्माण हो गया था। हम लोग अब जाके इसको क्या किए हैं, देख पाए हैं। यह लगभग 12 बिलियन वर्ष पूर्व अस्तित्व में थी, यानी कि यह कब जीवित थी, तो यह 12 बिलियन वर्ष पूर्व। अभी तो चूँकि निष्क्रिय है, लेकिन पूछ दे कब यह मतलब ये था, मतलब, अ, एक्टिव था, सक्रिय था, तो हम कह सकते हैं 12 बिलियन वर्ष पूर्व यह क्या था, सक्रिय था। इस गैलेक्सी का द्रव्यमान जो है वह 300 बिलियन सूर्यों के द्रव्यमान से क्या था, ज़्यादा था। इसे अल्ट्रा मैसिव आकाशगंगा की श्रेणी में रखा जाता। अल्ट्रा मतलब अधिक, मैसिव मतलब भारी, तो अल्ट्रा मैसिव आकाशगंगा के श्रेणी में इसको क्या करते हैं, रखते हैं। तो हम लोग सिंपल शब्दों में एक नया आकाशगंगा खोजा गया है जिसका नाम है आकाशगंगा X M M two five nine nine है। इस वर्तमान में यह क्या है, मृत है, निष्क्रिय है। यह बहुत ही पुराना आकाशगंगा है। यह ब्रह्मांड के निर्माण के 1.8 बिलियन वर्ष बाद ही किसमें आ गया था, अस्तित्व में। और यह ज-, एक्टिव कब था, तो 12 बिलियन वर्ष पूर्व क्या था, एक्टिव था। और इसको किस आकाशगंगा, किस गैलेक्सी की श्रेणी में रखा गया है, तो अल्ट्रा मैसिव आकाशगंगा की श्रेणी में रखा गया है। अब अगला जो टर्म है वह है बाह्य ग्रह। एक नया आपको बाह्य ग्रह भी खोजा गया है, आउटर प्लानिट भी खोजा गया है। कि हाल फिलहाल फरवरी 2020 में खगोलविदों द्वारा एक नवजात बाह्य ग्रह की खोज की गई है। यह नवजात ग्रह पृथ्वी से 330 प्रकाश वर्ष दूर है। इस ग्रह का आकार हमारे सौर मंडल के सबसे बड़े ग्रह बृहस्पति की कुल तुलना में 10 गुना क्या है, ज़्यादा है। और यह 5 मिलियन वर्ष क्या है, पुराना है। तो इसको हम लोग को क्या रखना है, ध्यान रखना है। इस बाह्य ग्रह का नाम भी क्या रखेंगे, ध्यान रखेंगे, कौन सा बाह्य ग्रह हाल फिलहाल में खोजा गया है। अब हम लोग देखते हैं जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है कि चाइना की एक मछली जो है अब इसको विलुप्त प्रजाति की संज्ञा में रख दिया गया है। इस मछली का नाम है यांगत्ज़ी नदी पैडल फिश है। चाइना इधर हाल फिलहाल इस आ, मतलब मछली को क्या किया है, विलुप्त प्रजाति में क्या किया है, रख दिया है, इसको विलुप्त क्या कर दिया है, घोषित कर दिया। और सबसे बड़ी बात यह इस मछली की थी कि यह फ्रेश वाटर का जो था सबसे बड़ी क्या थी, मछली थी। फ्रेश वाटर में पाए जाने वाली सबसे बड़ी मछली जो थी वह कौन थी, यांगत्ज़ी नदी पैडल फिश थी, जो अब क्या हो गई है, विलुप्त हो गई। तब इसके बारे में देखते हैं कि यह क्या थी।
तो यांगत्ज़ी नदी पैडल फिश जनवरी 2020 में International Union for Conservation of Nature IUCN द्वारा चीन के यांगत्ज़ी नदी में पाए जाने वाली ताजे जल की सबसे बड़ी मछली पैडल फिश को विलुप्त घोषित कर दिया गया है। तो यह भी याद रखिएगा कि यहाँ पर क्वेश्चन बनता है कि ताजे जल की सबसे बड़ी मछली कौन थी, तो आपको पैडल फिश थी, जो वर्तमान में क्या हो गई है, विलुप्त हो गई। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपको क्वेश्चन बना सकता है कि कौन सी ऐसी मछली है या कौन सी ऐसी ताजे जल की सबसे बड़ी मछली थी जिसे चीन अभी विलुप्त घोषित कर दिया, तो वह कौन है, यांगत्ज़ी नदी पैडल फिश। इसका अन्य नाम क्या था, तो इसे स्वॉर्ड या एलिफेंट फिश के नाम से भी जाना जाता है। यह ताजे जल की सबसे बड़ी मछली में से एक थी। वयस्क होने पर इसकी लंबाई तेईस फीट होता था। इसके विलुप्त होने के कारणों में अत्यधिक मत्स्य मत्स्यन एवं अन्य प्रजाति की मछलियों की घुसपैठ शामिल है। आखिर लोग, वैज्ञानिक लोग जब खोजा कि भाई आखिर विलुप्त होने का कारण क्या है, तो इतना ज़्यादा फिशिंग किया जाता था या अन्य मछलियों के साथ इसका जो प्रतिद्वंदिता जो था, कंपटीशन जो था, जिसके कारण भी यह क्या हो गया, विलुप्त हो गया। इसे 2003 में अंतिम बार जीवित रूप में देखा गया था। इसका अस्तित्व पृथ्वी पर लगभग 200 मिलियन वर्षों से था। इसके विलुप्ति के लिए यांगत्ज़ी नदी पर बनाए गए जूझाउबा बांध को प्रमुख कारणों में से एक माना जाता है। ठीक है, और ताजे पानी की पैडल फिश की दो वर्तमान में प्रजातियां मौजूद है, जिसका अभी नाम है यांगत्ज़ी पैडल फिश एवं मिसिसिपी पैडल फिश, जो अभी कहाँ पर है, अमेरिका में है। तो इससे प्रमुख बात क्या याद रखना है कि ताजे जल की सबसे बड़ी मछली में से कौन थी, तो पैडल फिश थी, जो क्या कर दिया गया है, विलुप्त घोषित कर दिया गया है। इसकी लंबाई लगभग कितनी होती थी, तो तेईस फीट के बराबर होती थी। इसका अन्य नाम क्या था, स्वॉर्ड या एलिफेंट फिश भी इसका क्या था, अन्य नाम था। इसका विलुप्त होने का कारण अत्यधिक मत्स्यन या अन्य मछलियों के साथ घुसपैठ था। इसमें अगर यूपीएससी में क्वेश्चन देता है तो दे देगा कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, निम्नलिखित कथनों पर क्या करे, विचार करे। और ये जो चार पांच पॉइंट हम बना के लिखे हैं, यही चार पांच पॉइंट दे देगा। अब बोलेगा इसमें से कौन सा एक कथन गलत है। तो जो भी पॉइंट हम लिखे हैं इस सभी पॉइंट को क्या रखना है, ध्यान रखना। और साइंस एंड टेक का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्या है, सेक्शन है, तो इसके बारे में हम लोग क्या रखेंगे, ध्यान रखेंगे। अब देखिए हाल फिलहाल में मेढक का तीन, तीन नया प्रजाति क्या किया गया है, खोजा गया है। इसके बारे में देखते हैं कि जनवरी 2020 में प्रकाशित एक शोध के अनुसार जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया द्वारा अरुणाचल प्रदेश के लोअर सुबनसिरी जिले में मेढकों की तीन नई प्रजातियों की खोज की गई है। तो मेढक की तीन नई प्रजातियों की खोज कहाँ पर की गई है? अरुणाचल प्रदेश के सुबनसिरी जिला में। इन मेढकों का नाम क्या क्या दिया गया है? लियोराना हिमालयाना, लियोराना इंडिका तथा लियोराना मिंटा। तो यह तीनों नाम ध्यान देना है, याद रखना। अगर पूछ देगा हाल फिलहाल में जो तीन नए प्रजाति की खोज हुई है मेढक की, इसका नाम क्या है? तो लियोराना हिमालयाना, लियोराना इंडिका और लियोराना मिंटा। ये मेढक माइक्रोला इयोस परिवार के हैं। तो इसको किस परिवार में रखा गया था? माइक माइक्रोइला इयोस परिवार में रखा गया है। इन्हें राइस या कोरस मेढक भी कहा जाता है। इसका अन्य नाम क्या है? राइस एंड कोरस मेढक। इन मेढकों की खोज ताले वैली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में की गई है। तो कहाँ पर इसका जो खोज किया गया इन मेढकों का? तो ताले वैली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में इसका क्या किया गया है? खोज किया गया है। तो इस मेढक का नाम भी क्या रखेंगे? याद रखेंगे हम लोग। अब जो अगला टॉपिक है हम लोग का वह है hargila saras. यह भी एक क्या है? इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आखिर hargila saras है क्या, इसके बारे में जानते हैं। अब hargila saras क्यों चर्चा में है, अभी वर्तमान में इसका हाल फिलहाल में चर्चा क्यों लिया जा रहा है, इसके बारे में देखते हैं। तो पहले hargila saras है क्या? तो hargila saras की एक लुप्त प्राय प्रजाति है। हरगिला क्या है? एक सारस की लुप्त प्राय प्रजाति है। भारत में सारस, सारस की आठ प्रजातियां पाई जाती हैं, जिनमें से हरगिला सबसे अधिक संकटग्रस्त है। इनके संकटग्रस्त होने का कारण वृक्षों की अंधाधुंध कटाई एवं आर्द्र भूमियों का तेजी से घटना, यानी कि डिफॉरेस्टेशन और ह्यूमिड जो लैंड है उसके घटना जो है इसका क्या है, प्रमुख कारण है। असम राज्य जू बॉटेनिकल गार्डन गुवाहाटी द्वारा हरगिला का कृत्रिम प्रजन प्रजनन कराया गया है। अब क्या है, हरगिला चूँकि विलुप्त प्रजाति होने के कगार पे है तो इसका कहीं ना कहीं संख्या तो बढ़ाना पड़ेगा। इसके लिए क्या किया जा रहा है, आर्टिफिशियल रिप्रोडक्शन करवाया जा रहा है, कृत्रिम प्रजनन करवाया जा रहा है। इस निर्देशित प्रजनन का उद्देश्य हरगिल गीला पक्षी को संरक्षित करना है, इसका कंजर्वेशन करना क्या है, मेन इसका मोटो है। यह प्रजनन आरण्यक प्रोजेक्ट के अंतर्गत कराया गया है। तो याद रखिएगा कि कौन सारस का कौन सा ऐसा प्रजाति है जो लुप्त प्राय है, तो उसका नाम क्या है, हरगिला। भारत में सारस का कितने प्रजाति मौजूद है, तो आठ प्रजाति क्या है, मौजूद है। इसको बचाने के लिए सरकार के द्वारा कौन सा कदम उठाया जा रहा है, तो इसका आर्टिफिशियल रिप्रोडक्शन, कृत्रिम प्रजनन करवाया जा रहा है। और यह किस प्रोजेक्ट के तहत आता है, तो यह प्रजनन आरण्यक प्रोजेक्ट के तहत आता है। तो उम्मीद करते हैं यह जो चार पांच टॉपिक था इसको आप अच्छे से समझ गए होंगे। इस सभी टॉपिक को आप बार बार देखकर इसको नोट डाउन कर लेंगे। यह आने वाले एग्जामिनेशंस में बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट सिद्ध होगा। और अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो अपने मित्रों के साथ भी क्या करेंगे, शेयर करेंगे। Thank you, धन्यवाद।